तो बच्चों आज की क्लास में हम जो है ये डिस्कशन स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो ये क्लास हमारी है डाउट एंड डिस्कशन क्लास। तो पहले मैं बता दूं इस क्लास के बारे में कि इस क्लास में हम पहले तो जो बच्चों को होमवर्क अपलोड किया गया है इसकी डीपीपी का डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है ना। बच्चे यहाँ चैट बॉक्स में अपना क्वेश्चन का नंबर लिखेंगे जिसमें उनको डाउट है और हम ऑनलाइन इसको सोल्व करने वाले हैं, ठीक। और दूसरी बात यह है कि इसमें डिस्कशन फिनिश होने के बाद जो भी थ्योरी में आपके डाउट हुए हैं वो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो मोल कंसेप्ट में जो है सबसे पहले मैं बात करता हूँ डिस्कशन डीपीपी नंबर जीरो वन का स्टार्ट कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन टू फोर में बच्चे ने जो पूछा है वो क्वेश्चन नंबर फोर पूछा है। तो क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं हम क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर फोर। तो फोर क्वेश्चन जैसा कि आपके सामने है कि which of the following contains the greatest number of atoms, ठीक है। तो हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, A B C D, one gram butane, one gram nitrogen, one gram silver, one gram water. पहला काम हमारा ये होता है कि हम इस मास को मोल में चेंज करें, मोल को मॉलिक्यूल में चेंज करेंगे और मॉलिक्यूल के बाद एटम्स निकालेंगे, ठीक है। तो मैं पहले ऑप्शन को देख रहा हूँ, बाकी चारों ऑप्शन आप आराम से कर सकते हैं। तो मैंने सॉल्यूशन के लिए देखा कि एक ग्राम हमने ब्यूटेन ले लिया, ठीक है। तो सॉल्यूशन में बता रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए हमने फोर्थ क्वेश्चन में वन ग्राम जो है वो ले लिया ब्यूटेन, ठीक है। अब ब्यूटेन आपको पता है सी फोर एच टेन होता है। तो पहला काम मेरा ये है कि मैं इसे मोल में चेंज करूँ, तो one upon molar mass of butane, तो आप ये निकालना जानते हैं four into twelve plus ten into one, ये आप करेंगे तो ये आ जाएगा फिफ्टी एट मोल हमारे पास आ जाएगा। अब मोल आ गए तो इससे हम निकालेंगे मोलिक्यूल, ठीक है। हम क्या निकाल रहे हैं, मोलिक्यूल। मोलिक्यूल के लिए हमें वन अपॉन फिफ्टी एट मोल को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एन ए से, एन इज आवोगाड्रोस नंबर। अब ये पूछ रहा है कि इसमें एटम्स कितने हैं, तो एटम्स जो हैं हमें ये मॉलिक्यूल दिखाई दे रहा है, इसमें टोटल एटम फोर प्लस टेन है, यानी कितने एटम है, फोर्टीन, ठीक है। तो फोर्टीन से मल्टीप्लाई कर दूं जितने मॉलिक्यूल हैं हमारे पास एटम का आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से सोल्व करते हुए आप जो है यहाँ पे जो है आराम से जो है एटम्स निकाल सकते हो और कंपेयर कर सकते हो कि कौन सा आंसर सही है, ठीक है। चलिए, तो बच्चे ने हमसे पूछा था फोर्थ में, इसके बाद फाइव टू फाइव टू एट में डाउट में फिफ्थ क्वेश्चन जो है बच्चे ने पूछा है, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन पढ़ लेते हैं अपन। एक gaseous mixture contains CO2 और N2O in two is to five ratio by mass, ठीक है। CO2 और N2O दे दिया है, the ratio of number of molecules of CO2 and N2O is, ठीक है। चलिए तो सॉल्यूशन पे बढ़ते हैं अपन। हमें बोला है कि CO2 और N2O जो है NO2, इनका जो मास रेशियो है वो जो है टू इस टू फाइव है।
तो अगर मैं इसको मान लेता हूँ टू एक्स ग्राम है तो ये मुझे फाइव एक्स ग्राम मानना पड़ेगा, सही है, ठीक, ग्राम निकाल लिया। अब आप ये देखोगे कि ग्राम को मोल में चेंज करना है तो two x upon forty four molar mass और इसके मोल हो गए फाइव एक्स अपॉन, इसको जोड़ेंगे आप, ठीक है ना, ये मैं एक बार देख लेता हूँ क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एन टू ओ दे रखा है, ठीक है, this is N two O, ठीक है, तो एन टू ओ का मोलर मास भी होता है फोर्टी फोर, ये मोल्स आ गए, ठीक है। अब मोल्स आने के बाद मोलिक्यूल निकालना है मुझे, तो मोलिक्यूल क्या हो जाएंगे, two x upon forty four mole multiplied by Avogadro's number, ये five x upon forty four multiplied by Avogadro's number, ये कैंसिल आउट हुआ और दोनों का रेशियो क्या आ गया, two is to five. So the answer is two is to five. तो आप देख सकते हैं आंसर बी ऑप्शन है इसका correct, two is to five. तो जो मास का रेशियो है, ठीक है ना, हमने मोल निकाले पहले और मोल से मोलिक्यूल इसमें निकाल लिया, ठीक है। चलिए, अच्छा, अच्छा क्वेश्चन था ये। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो पूछा है बच्चे ने नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन आप देखिए क्या दे रहा है, ये पढ़ लेते हैं एक बारी। Three gram of hydrocarbon on combustion in excess of oxygen produces 8.8 gram of CO2 and 5.4 gram of water, ठीक है। The data illustrates the law of, ठीक है। तो अब देखिए इसमें जो है, वैसे तो अपन देख के बता सकते थे कि it is question of conservation of mass, क्योंकि और लॉज यहाँ पे लगेंगे नहीं, ठीक है, पर फिर भी मैथमेटिकली हम इसको सोल्व करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन को। थ्री ग्राम हाइड्रोकार्बन है और कंबशन करवा रहा है in excess of oxygen produces 8.8 gram CO2 and 5.4 gram H2, ठीक है। तो डेटा याद रखेंगे अपन, ठीक है। तो इसने जो बोला है क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये, क्वेश्चन is ninth. Ninth में ये बोल रहा है कि हाइड्रोकार्बन मेरे पास है थ्री ग्राम, ठीक है। अब हाइड्रोकार्बन का मतलब इसमें कार्बन प्लस हाइड्रोजन है, इसका मतलब कार्बन और हाइड्रोजन दोनों का मास कितना है, थ्री ग्राम। इसको नाम देता हूं इक्वेशन नंबर वन का। इस हाइड्रोकार्बन को ये जो है कंबशन करवा रहा है O2 axis लेकर, और इससे बना रहा है CO2 plus water, ठीक है। चलिए CO2 कितना बना रहा है ये, 8.8 ग्राम और 5.4 ग्राम, ठीक है। चलो अब आप ये देखो कि जितना भी कार्बन इसमें पड़ा हुआ था वो इसमें आ गया और जितना भी हाइड्रोजन है वो इसमें आ गया, ठीक है। तो मैं सबसे पहले काम करता हूँ कि इसके मोल निकाल लेता हूँ। 8.8 अपॉन मोलर मास करूँ मैं 44, ठीक है, और यहाँ से ये मोल बराबर 5.4 अपॉन इसका 18 मोलर मास। भैया ये मोल हो जाएंगे 0.2 मोल और ये हो जाएंगे 0.3 मोल, सही है। अब आपको पता है कि CO2 को तोड़ें तो एक कार्बन यानी एक से एक मोल मिलेगा, इसका मतलब मोल कार्बन भी 0.2 मिलेगा। इसको मैं मोलर मास 12 से मल्टीप्लाई कर दूं तो mass carbon is equal to 2.4 gram ये आ गया यहाँ से, ठीक है।
हमें पता है कि वाटर के जो मोल हैं, तो वाटर के एक मोल से दो मोल हाइड्रोजन मिलता है, यूनिटरी मेथड से बता रहा हूँ। तो हाइड्रोजन इसमें दुगना मिलेगा 0.3 बराबर 0.6 मोल, ठीक है। हाइड्रोजन का मोलर मास होता है वन, तो mass of hydrogen is equal to 0.6 gram, ठीक है। तो हाइड्रोजन का मास इतना, कार्बन का मास है, तो mass carbon plus mass hydrogen ये आ जाएगा थ्री ग्राम, ठीक है। अब ये जो है हाइड्रोकार्बन जो मैंने लिया था, पहली इक्वेशन बनाई थी, तो mass carbon plus mass hydrogen was three gram given in the question. और यहाँ से हमने कह दिया कि ये मास कार्बन दोनों को कंपाउंड को तोड़कर तीन ग्राम है, इसका मतलब है law of conservation of mass है, यानी कि मास का कोई यहाँ पे लॉस नहीं हो रहा है। तो data illustrates law of conservation of mass, ठीक है। तो ये हमारा DPP वन का discussion था।